Hello friends, welcome to kitchen by Snehal. आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ
अमचूर वाले खट्टी दाल की रेसिपी। इस दाल को बनाने में बहुत ही कम समय लगता है और कम मेहनत में ये मज़ेदार खट्टी दाल बनके तैयार हो जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी के लिए।
रेसिपी शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर अब तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इसी तरह से नई नई रेसिपीज़ मैं आपके लिए लेके आती रहूँगी। तो चलिए शुरू करते हैं।
अमचूर वाली खट्टी दाल बनाने के लिए गैस पे कुकिंग पैन या कढ़ाई को गर्म कर ले। उसके बाद हम यहाँ पे तीन बड़े चम्मच तेल डाल देंगे। तेल को अच्छी तरह से गर्म कर ले। उसके बाद हम यहाँ पे आधा छोटा चम्मच राई, आधा छोटा चम्मच जीरा और यहाँ पे चुटकी भर हींग का इस्तेमाल करेंगे। जैसे ही हमारा राई जीरा हींग पक जाएगा, इसमें हम कड़ी पत्ता डाल देंगे। तो तकरीबन छः से सात कड़ी पत्ते का इस्तेमाल करें और इसी के साथ यहाँ पे दो हरी मिर्च को डाल दें। यहाँ पे मैंने हरी मिर्च को थोड़े बड़े टुकड़ों में कट किया है। इसी के साथ यहाँ पे हम प्याज डाल देंगे। तो यहाँ पे एक छोटे साइज़ की प्याज को इस तरह से बारीक टुकड़ों में कट करके इस्तेमाल किया है मैंने। तो यहाँ पे हमें मीडियम फ्लेम पे प्याज को दो से तीन मिनट के लिए अच्छी तरह से भून लेना है, जब तक ये जो प्याज है उसका कलर हल्का सा चेंज ना हो जाए। तकरीबन दो तीन मिनट के बाद हमारे जो प्याज है वो बहुत ही अच्छी तरह से पक के तैयार हो गए हैं। तो अब हम यहाँ पे एक छोटा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे और अदरक लहसुन को भी हमें मीडियम फ्लेम पे तकरीबन एक मिनट के लिए इस तरह से चलाते हुए पका लेना है, जब तक ये अदरक लहसुन का कच्चापन निकल ना जाए। जैसे ही हमारा अदरक लहसुन पक जाएगा, इसमें हम थोड़े सूखे मसाले का इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पे एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल दें, एक छोटा चम्मच यहाँ पे धनिया पाउडर का इस्तेमाल करें और एक चौथाई छोटे चम्मच यहाँ पे हल्दी पाउडर का इस्तेमाल करें। इसी के साथ हम यहाँ पे एक बड़े चम्मच अमचूर पाउडर का इस्तेमाल करेंगे, या फिर आप इसे ड्राई मैंगो पाउडर भी कह सकते हैं। ये बाज़ार में जो है आसानी से अवेलेबल होता है, पर आप इसे घर में भी आसानी से बना सकते हैं। बस इसे अच्छी तरह से मिला देंगे और मसालों को मिक्स करते समय हमें गैस का फ्लेम लो रखना है ताकि मसाले जो है वो जले ना। अब हम यहाँ पे टमाटर डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने एक छोटे साइज़ के टमाटर को बारीक टुकड़ों में कट करके ले लिया है। इसी के साथ इसमें नमक भी डाल देती हूँ मैं, ताकि ये जो टमाटर है वो बहुत ही जल्दी गल जाए। अब हम इसे अच्छी तरह से मिला देंगे। तो यहाँ पे मैं इस टमाटर को मिला दे और अब हम गैस का फ्लेम फिर से मीडियम कर लेंगे। मीडियम फ्लेम पे इसे ढक्कन रख के तकरीबन एक से दो मिनट के लिए पका लेंगे। एक डेढ़ मिनट के बाद आप देख सकते हैं कि हमारा जो टमाटर है बहुत ही अच्छी तरह से गल के तैयार हो गया और हमारा जो मसाला है वो भी काफ़ी अच्छी तरह से पक चुका है। तो अब हम यहाँ पे दाल डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने एक कप तुअर की दाल को अच्छी तरह से धो के इसमें हल्दी और हींग डाल के इसे प्रेशर कुक कर लिया था। तो यहाँ पे ये दाल डाल देती हूँ मैं और दाल पकने के बाद मैंने इसे हल्का सा स्मैश भी कर लिया था स्मैशर की मदद से। तो ये देखिए, ये हमारी जो दाल है इसमें मैंने ट्रांसफ़र कर दी है मसालों के साथ। अब हम इसे अच्छी तरह से मिला देंगे। तो यहाँ पे ये देखिए, हमारी जो दाल है मसालों के साथ काफ़ी अच्छी तरह से मिक्स होकर रेडी हो गई है। पर यहाँ पे दाल जो है वो काफ़ी गाढ़ी लग रही है। तो यहाँ पे तकरीबन मैं आधा कप के करीब पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ और इसे अच्छी तरह से मिला देंगे। तो आप कंसिस्टेंसी के हिसाब से आप पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। दाल अभी भी थोड़ी गाढ़ी ही लग रही है। तो यहाँ पर मैं तकरीबन और एक कप के करीब पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ। और ये देखिए, इसे अच्छी तरह से मिला देंगे। तो यहाँ पे स्टेज पे आपको ऐसे लगेगा कि दाल जो है थोड़ी पतली हो गई है, पर ये जैसे उबलेगी और ठंडी होगी ना तो और भी ज़्यादा ये थिक होती है। तो यहाँ पे इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी पतले साइड में ही रखनी है हमें। और अब हम इसे ढक्कन रख के अच्छी तरह से उबाल आ जाने देंगे इसमें एक बार।
और ये देखिए तकरीबन दो तीन मिनट के बाद ये मैंने ढक्कन उठाया और हमारी जो दाल है काफ़ी अच्छी तरह से उबल के रेडी हो गई है। बस इसे एक बार इस तरह से मिला देंगे और ये जो है ना बहुत ही अच्छी इसमें खुशबू आ रही है और सारे जो फ्लेवर्स हैं मसालों के ये दाल ने एब्जॉर्ब कर लिए हैं। तो अब हम यहाँ पे इस रेसिपी का लास्ट इंग्रेडिएंट इसमें ऐड करेंगे, तो जो कि है एक छोटा चम्मच कसूरी मेथी। जी हाँ, कसूरी मेथी से ना इस दाल में टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। तो यहाँ पे मैंने धनिया पत्ता के जगह कसूरी मेथी का इस्तेमाल किया है। बस इसे अच्छी तरह से मिला देंगे और अब हम यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं। तो अब मैं इसे ले चलती हूँ सर्व करने के लिए। तो यहाँ पे एक सर्विंग बाउल में मैंने इस दाल को सर्व कर दिया है। ये जो amchur wali khatti dal है ना, बहुत ही चटपटी और टेस्टी बनती है। स्पेशली अगर आप इसे जीरा राइस या स्टीम राइस के साथ खा रहे हैं तो इसका मज़ा बहुत ही अलग होता है।
उम्मीद करती हूँ आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अगर अब तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय। खाते रहिए, खुश रहिए और सेफ रहिए।